अस्सी चल रहा है। श्रावण मास है, शुक्ल पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की नवमी है और आज का वार है गुरुवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो विशाखा नक्षत्र रात्रि एक बज के अट्ठाईस मिनट तक है, आगे अनुराधा नक्षत्र है। योग शुभ है, दोपहर एक बज के सैंतीस मिनट तक आगे शुक्ल योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन बहुत ही शुभ और योग कारक है, इसका पूरा पूरा सदुपयोग कीजिए। करण कौलव है, दोपहर बाद तीन बज के उनचास मिनट तक आगे तैतिल करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के उनचालीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के पंद्रह मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर डेढ़ से तीन बजे के बीच रहेगा, इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं होता है और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह से बारह बज के चौवन मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, ध्यान से समझिएगा, सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है सुबह दस बज के ग्यारह मिनट, सुबह ग्यारह बज के पांच मिनट, फिर दोपहर बाद तीन बज के सैंतीस मिनट और चार बज के बत्तीस मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों दक्षिण दिशा में, तो पहली कोशिश ये करें कि दक्षिण दिशा की यात्रा को टाल दें। बहुत जरूरी हो, अनिवार्य यात्रा हो तो ही दक्षिण की यात्रा करें और जब यात्रा करें तो एक छोटा सा परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, दक्षिण की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा दही जीरा खाकर पांच कदम पीछे चलिए और इस दौरान भगवान श्री राम और अपने इष्ट का ध्यान करके उनसे प्रार्थना कीजिए कि आपके हृदय में रहें और आपके साथ यात्रा पे जाएं। ऐसा करेंगे दिशाशूल बिल्कुल परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह ग्यारह बजे से लेकर दोपहर डेढ़ बजे तक, फिर शाम पांच बज के पैंतीस मिनट से लेकर आठ बज के तीस मिनट तक। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ और योग कारक है। कुछ अच्छे एफर्ट्स करने चाह रहे हैं तो इन समय का ध्यान रखते हुए करें ताकि सफलता के चांसेस ज्यादा रहें। आज की चंद्र राशि दर्शकों तुला है, शाम सात बज के अट्ठाईस मिनट तक आगे चंद्रमा वृश्चिक राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को साझेदारी के व्यापार के लिए योजनाएं बन सकती है और वृष राशि वालों को लेन देन संबंधित लाभ संभव है। साथ ही कोई गतिशीलता लिए हुए व्यापार करते हैं तो बड़ा लाभ होगा। वहीं मिथुन राशि वाले लोग जो स्पोर्ट्स या मनोरंजन इंडस्ट्री से जुड़े हैं उनके लिए योगकारक समय है। और कर्क राशि वाले घर की अशांति का हल खोज लेंगे, लेकिन मन को मजबूत रखें, आपको भावनात्मक चोटें मिल सकती है, आज आप हर्ट हो सकते हैं। सिंह राशि वालों को अच्छा खासा फाइनेंशियल सपोर्ट मिलता हुआ दिख रहा है आज। वहीं कन्या राशि वालों को वाणी से होगा लाभ और कुटुंब में से किसी विवाह तय होने की सूचना मिल सकती है। तुला राशि वालों को अपने ऊपर ध्यान देना चाहिए, आज का दिन आपके लिए अव्यवस्थित रहने का है, तो इस अव्यवस्थित स्थिति से आप वापस अपने आप को ठीक करें, इसलिए पूरा पूरा अपना ध्यान रखें। वृश्चिक राशि वालों को बड़े निवेश से बचना है और खर्चों पर रखना है नियंत्रण। और धनु राशि वालों को मिलेंगे आर्थिक लाभ और नए काम के अवसर। वहीं मकर राशि वालों को प्रमोशन संभव है और अच्छे काम के लिए प्रशंसा भी मिलेगी।
कुंभ राशि वाले अपने पिता के रिश्तेदारों से बड़ा लाभ पा सकते हैं और मीन राशि वाले दार्शनिकता और एकांतिक चिंतन में बिता सकते हैं आज का दिन। मन रहेगा उदास, ईश्वर चिंतन में ज्यादा रहेगा विश्वास। तो आप करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो समस्याओं से बाहर लाकर आपको सफल बना सकते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, आपकी वैल्यू आपकी योग्यता से, आपके स्किल से बनेगी और जितने ज्यादा आप अपने आप को निखारेंगे उतने ही आप सफल होंगे। इससे कोई महत्व नहीं कि आप किस कुल में, किस परिवार में या किस जाति विशेष में जन्मे हैं। एक ही परिवार में जन्म लेकर अलग-अलग व्यक्ति जीवन के अलग-अलग मार्ग चुनते हैं, अलग-अलग स्तर तक पहुंचते हैं। और इस संबंध में शास्त्र में भी एक प्रमाण आता है। शास्त्र कहता है कि नवनीतम घृतम दुग्धम दधि तक्रम च पंचमम सर्वम एक कुलज जाता मूल्य सर्वस्व वे पृथक। इसका अर्थ ये है कि दूध, दही, मक्खन, घी और पांचवा छाछ, ये सभी एक ही कुल में जन्मे हैं, फिर भी सबकी कीमत अलग-अलग है। तो श्रेष्ठता या निम्नता कुल से नहीं आती है, ये आती है कर्म से, आचरण से। अपने आप को आप कितना निखार लेते हैं या कितना अपने आप को पतित कर देते हैं, गिरा लेते हैं, नीच कर लेते हैं। तो हमारे ऊपर है, हमारे विवेक पे है, हमारी मेहनत पे है कि हम कहाँ से कहाँ पहुंच जाएं या कितना नीचे गिर जाएं। तो इससे कोई मतलब नहीं है कि हमारा परिवार, कुल, जाति या हमारी जो बैकग्राउंड है वो स्ट्रांग था या नहीं था। बहुत से लोग आपने देखे होंगे बहुत ही हल्के छोटे बैकग्राउंड से उठ के आज बहुत अच्छी अच्छी पोजीशंस पे हैं, तो उन्होंने अपनी मेहनत से ये किया है। तो आज की ज्ञान चर्चा का सार ये है कि जो कुछ होता है वो अपने कर्मों से और अपने आचरण से होता है। दर्शकों, आप करते हैं चर्चा उन विशिष्ट उपायों पर जो सभी प्रकार की आपकी समस्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से कर देते हैं, जिन्हें करके असफलता अड़चनों को आप पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, कॉन्फिडेंस से और तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आप सब आज सुबह भगवान शिव जी को चंदन या केसर का इत्र अर्पित करें और शिवालय में बैठकर 21 माला राम नाम की करें, यानी राम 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 इस प्रकार से 21 माला करें। साथ ही वापसी में एक साफ बिना कटा बिना छेद वाला बरगद का पत्ता तोड़कर घर ले आएं। उस पत्ते पर हल्दी से स्वास्तिक बनाएं, अपने पूजा स्थान पर रख दें और 15 दिन तक इसको रखे रखें। आपका आने वाला वर्ष बहुत ही सुख शांति से बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। 15 दिन बाद में इस पत्ते को वापस उसी बरगद की जड़ में जाके गाड़ दीजिएगा। ऐसे ही दर्शकों, बहुत बार व्यक्ति के लगातार प्रयासों के बाद भी कार्य सिद्धि नहीं होती।
आप जहां भी प्रयास करते हैं या तो मना हो जाता है, ना हो जाती है, या फिर अनावश्यक विलंब होता है। और ऐसा अक्सर विपरीत दशा जन्म पत्रिका में कमजोर भाग्येश यानी भाग्य का मालिक की स्थिति बहुत ही कमजोर होने से हुआ करता है। तो ऐसे में योग्य विद्वान से अपनी जन्म पत्रिका का अध्ययन करवाइए और जन्म पत्रिका के इन दोषों का उपचार अवश्य करवाइए। इसके साथ साथ एक बहुत ही विशिष्ट साधना आप भगवान गणेश जी को प्रसन्न करें इस साधना द्वारा और इस समस्या से बाहर आएं। इसके लिए सफेद चंदन या श्वेतार्क से बनी हुई गणेश प्रतिमा आप अपने घर में स्थापित करें। नित्य पंचोपचार से उनका पूजन करें। प्रतिदिन भगवान को खीर और बेसन के लड्डू का भोग लगाएं और मूर्ति को सफेद फूलों की माला अर्पित करनी है, यानी सिर्फ सफेद फूलों की माला से ही इनका श्रृंगार होगा। साथ साथ सफेद तिल और दूध द्वारा भगवान को नित्य स्नान करवाएं और इस प्रकार से इस बहुत ही विशिष्ट विधान से आप जब पूजा करेंगे और बहुत ही अति विशिष्ट इस मंत्र की ग्यारह माला तैंतीस दिन तक आप जाप करेंगे तो फिर आपके जीवन से असफलता नामक शब्द पूरी तरीके से हट जाएगा और लगातार आपके कार्य आगे से आगे सिद्ध होने लगेंगे। मंत्र ध्यान से समझिएगा, बहुत ही सटीक विशिष्ट मंत्र है। मंत्र इस प्रकार है, ओम गंग गणपते सर्व विघ्न हराय सर्वाय सर्व गुरुवे लंबोदराय ह्रीम गंग नमः। मंत्र फिर से समझते हैं, ओम गंग गणपते सर्व विघ्न हराय सर्वाय सर्व गुरुवे लंबोदराय ह्रीम गंग नमः। आप इस साधना को, इस पूजा को, गणेश जी की उपासना को कीजिए और अपने जीवन में कैसे चमत्कार होते हैं आप अपनी आंखों से खुद देखिए। ऐसे ही दर्शकों, यदि आप बहुत दिनों से प्रॉपर्टी लेने का प्लान बना रहे हैं लेकिन किसी ना किसी वजह से आपकी योजना पूरी नहीं हो रही है, या आप कुछ ऐसी किसी समस्या में हैं कि आपकी कोई प्रॉपर्टी किसी विवाद में फंसी हुई है और बहुत ही ज्यादा परेशान चल रहे हैं, तो ऐसी किसी भी स्थिति में आप छोटे-छोटे कार्य करना शुरू कर दें तो आप इन समस्याओं से बाहर आएंगे। प्रॉपर्टी लेना चाह रहे हैं तो वो भी मनोकामना पूरी हो जाएगी। एक तो प्रत्येक मंगलवार सवेरे सात से सात इक्यावन के बीच में, यानी सुबह सात बजे से सात बज के इक्यावन मिनट के बीच तीन गुड़ के टुकड़े लेकर घर से निकलिए। पहला टुकड़ा गौ माता को खिलाइए, दूसरा किसी सुनसान स्थान पर गाड़ दीजिए, तीसरा टुकड़ा किसी भी मंदिर में अर्पित कर दीजिए। ये एक प्रक्रिया आपको सात मंगलवार करनी है। साथ ही एक और सटीक उपाय इसके लिए आपको करना है, एक कोरी मटकी लीजिए। कोरी मटकी यानी जो अनयूज्ड है, अभी तक उसका कोई आपने प्रयोग नहीं किया है, उसमें कच्चा दूध, दही, घी, गुड़, मिश्री, कपूर और शहद डाल लीजिए और उसे लाल कपड़े से ढककर मौली से उसका मुख बांध दीजिए और सामने रखकर ओम मंगलेश्वर महादेवाय नमः, ओम मंगलेश्वर महादेवाय नमः, इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करके फिर इस मटकी को किसी भी जल स्थान के समीप गाड़ दीजिए। जल स्थान यानी जहां जल होता है, यानी नदी, तालाब या ये सब ना हो तो कहीं बोरिंग हो या कोई हैंडपंप हो तो उसके पास में भी आप गाड़ सकते हैं। बहुत ही शीघ्रता से आपको आपकी इच्छित प्रॉपर्टी मिल जाएगी, कोई विवाद होगा वो भी दूर होगा, इसमें कोई भी संदेह नहीं है, आप करके देखिए।
तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी बड़ी बड़ी समस्याओं का समाधान कर रहे हैं और आपकी मनोकामना पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक अतुल जी की, दिल्ली से। 15 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे का इनका जन्म है, सुबह सात बज के पचास मिनट दिल्ली। प्रश्न किया है, नौकरी या अपना व्यवसाय क्या करें और किस क्षेत्र में करें। देखिए अतुल जी, आपकी वृश्चिक लग्न की पत्रिका है जिसमें आयेश यानी आय भाव का स्वामी बुध लग्न में है और लग्नेश मंगल धन भाव में गया हुआ है और दशम भाव में राहु है। इसके अलावा दशमेश यानी कर्म का मालिक द्वादश में नीच राशि में है। तो ऐसी सारी जो ग्रह स्थिति है ये दर्शा रही है कि हम नौकरी तो लंबे समय तक करेंगे नहीं। आपके लिए सबसे अच्छा जो फील्ड है वो फाइनेंस, बैंकिंग, इंश्योरेंस, ये बहुत ही अच्छे रहेंगे। तो इनमें कुछ समय तक नौकरी करके आप अपनी खुद की प्रैक्टिस, अपना खुद का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा सेकंड ऑप्शन है स्कूल से संबंधित सामान का व्यापार, वो आप कर सकते हैं। कॉपी, किताब, स्टेशनरी या जो स्कूल के बच्चों की ड्रेसेस होती हैं वो आप कर सकते हैं। या फिर जो पेपर का काम यानी कागज का काम है, यानी मैन्युफैक्चरिंग हुई या ट्रेडिंग हुई, वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। उत्तम फल प्राप्ति के लिए सूर्य और गुरु के साथ साथ गुना जाप करवा लीजिए ताकि आपको एकदम सटीक रास्ता सामने से आके मिल जाए और कोई अड़चन ना आए। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है हमारी दर्शक मीनल जी की। 11 सितंबर 1999 का इनका जन्म है, दस बज के बावन मिनट सुबह उदयपुर में इनका जन्म हुआ है। सरकारी नौकरी के योग देखें और कब तक मिलेगी। देखिए मीनल जी, आपकी तुला लग्न की पत्रिका है, लग्नेश शुक्र दशम भाव में है, साथ ही स्वराशि का सूर्य आय भाव में विराजित है, जो सरकारी नौकरी का योग बना देता है। लेकिन आपके पंचमेश शनि नीच राशि में है और नवमेश बुध यानी कि भाग्य का मालिक बुध अस्त है। तो ऐसे में एक तो आप हिम्मत हार जाती है लास्ट मोमेंट पर, यानी 99 पर आके आप बिल्कुल हाथ तो खड़े कर देती हैं, और दूसरा भाग्य भी आपको एकदम स्मूथली सहायता नहीं देता है। तो ऐसे में आप बुध और शनि के साथ साथ गुना जाप करवा लीजिए और एक नीलम और एक पन्ना पहन लीजिए। आपके अभी योग कारक समय चल रहा है जो 2025 तक है, तो 2025 तक आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकती हैं। ये उपाय कर लीजिए और जमकर मेहनत कीजिए, आपकी सरकारी नौकरी अवश्य लगेगी। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि आप जब हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण हो और आपकी मनोकामना पूर्ति अवश्य हो। साथ ही एक निवेदन ये भी कि श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में करें और जो प्रकृति आपके सामने है यही भगवती है, तो इनकी सेवा अवश्य करें। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आज इतनी खूबसूरत सुबह मैं आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में और bhagyam के भी इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है। अगर हमारी लाइफ में आज किसी प्रकार का कोई हर्डल है, कोई चैलेंज है, तो हम उसे कितनी आसानी से ओवरकम कर सकते हैं। और इसके लिए हम एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग करते हैं, डिवाइन से गाइडेंस लेते हैं। अगर आपको ये नहीं पता है कि आपका मूलांक है कौन सा और कौन सी रीडिंग आपको रेजोनेट करेगी, तो एक उदाहरण देकर आपको समझाना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है टू जीरो ट्वेंटी, तो आप क्या करेंगे कि जो नंबर दो है, क्योंकि जीरो को हम यहाँ पर नहीं काउंट करते हैं, तो नंबर दो होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है, आज की तारीख है सत्ताईस जुलाई दो हज़ार तेईस और आज की तारीख का जो जोड़ है सत्ताईस यानी टू सेवन, उसका जोड़ आ रहा है नंबर नौ। नंबर नौ के जो स्वामी होते हैं वो हैं मंगल, जो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा हाई एनर्जी है। नंबर नौ की चंचलता, जो ऊर्जा है वो बहुत ज़्यादा हाई है। इसे बहुत ही ऑस्पिशियस नंबर भी माना गया है। तो आइए दोस्तों, बिना देर के कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए माँ भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं आज सत्ताईस जुलाई दो हज़ार तेईस के लिए। और मूलांक एक के लिए हमें गाइड किया जा रहा है काली का कार्ड है। माँ काली की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है और मूलांक एक के जातकों से कहा जा रहा है, जब माँ काली की कृपा होती है तो माँ अपने बच्चों को इतना अधिक स्नेह और प्रेम करती है कि किसी भी प्रकार की गलत चीज़ को अपने बच्चे के साथ नहीं रहने देती। तो आज के दिन आप तैयार रहिएगा, अपने आप को पूरी तरह से डिटैचमेंट में रहिए रखिएगा, क्योंकि आज जो है कहीं ना कहीं किसी प्रकार से नकारात्मक व्यक्ति, नकारात्मक वस्तु, नकारात्मक परिस्थिति आज आपके जीवन से चले जाएंगे। तो अपने आप को आज बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रांग रखने की ज़रूरत है। आपके जो विरोधी हैं वो आज परास्त होंगे, आपके जो आलोचक हैं वो भी परास्त होंगे, कहीं ना कहीं वो आपको नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे। तो आप क्या करें कि आज जो है लाल रंग का कोई भी जो फल है, अगर वैसे माँ को अनार बहुत प्रिय है, तो यदि आप माँ के मंदिर जाकर उन्हें भेंट करें तो ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए माँ भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं आज सत्ताईस जुलाई दो हज़ार तेईस के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है क्वाइट टाइम। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको मौन रहना ज़रूरी है। हजार मर्जों की एक दवा है, वो है मौन रहना। आज के दिन आपको वाणी पर नियंत्रण रखना आवश्यक है। किसी भी प्रकार की कलह से बचें, किसी प्रकार के वाद विवाद से बचें, किसी प्रकार से क्रोध करने से बचें। और कहते हैं ना कि ज़बरदस्ती का ज्ञान आज आपको नहीं देना है, ज़बरदस्ती की सलाह किसी को नहीं देनी है। अपने आप को आज आप बहुत शांत रखें, हो सके तो चुप रहें।
आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज 27 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है अनकंडीशनल लव। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको अपने आप से प्रेम करना है। कहीं ना कहीं जो हमारे पास होता है वही हम दूसरों को देते हैं, हमारी पॉकेट में जो होगा वही हम किसी को बांट पाएंगे। तो आपको कहा जा रहा है कि यदि आप खुद को ही प्रेम नहीं करोगे तो आप किसी दूसरे से प्रेम क्या कर सकते हैं। तो आज के दिन आपको खुद से, चाहे आपने कितनी ही गलतियां की हों ज़िंदगी में, आपको खुद से आपको बेपनाह मोहब्बत करनी है, खुद को प्यार करना है। मिरर में अपने आप को देखें और कहें yes you are the best. जो भी हुआ, जो भी जाने अनजाने गलतियां हुई, उससे हमने लेसन लिया और मैं आगे बढ़ चुकी हूँ। अपने आप से कहें yes you are the best, आप बहुत अच्छे हैं, आप बहुत एक अच्छे इंसान हैं, आप एक अच्छा कार्य कर रहे हैं, आप कॉन्फिडेंट हैं, आप जो चाहते हैं उसे सक्सेस आप प्राप्त कर सकते हैं। तो इस प्रकार की एक पॉजिटिव एफर्मेशन अपने आप को देने से, आज अपने लिए समय निकालने से, अपनी सेहत पे ध्यान देने से आज आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज 27 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है, प्योरिफिकेशन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है आज के दिन आपको अपनी एनर्जीज पे काम करना बहुत ज़रूरी है। अपनी एनर्जीज को पूरी तरह से शुद्ध करें, अपने ऑरा को क्लीन करें। कहीं ना कहीं जो नेगेटिव ऑरा है वही नेगेटिव थॉट प्रोसेस आपके जहन में आज दे रहा है। तो कुल मिला के आज के दिन आपको खुद के ऊपर काम करना बहुत ज़रूरी है। अ, साथ ही साथ ये भी आ रहा है कि अगर आप सेवन चक्रा मेडिटेशन करते हैं आज तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है। तो सेवन चक्रा मेडिटेशन करें और उसकी वाइब्रेशंस को आज आप महसूस करें। जो भी उपाय हैं कहीं ना कहीं आपके जब तक खुद ठीक नहीं होंगे तो आपकी प्रोफेशनल लाइफ या आपकी स्पिरिचुअल लाइफ या आपकी सोशल या इकोनॉमिकल लाइफ कैसे ठीक हो सकती है। तो just work on yourself. आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज 27 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमें कहा जा रहा है ब्राइट फ्यूचर, माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, धन धान्य से परिपूर्ण आज आप रहने वाले हैं। आज आकस्मिक धन लाभ भी हो सकता है, अगर अटका हुआ धन था तो वो भी आज आपको मिल सकता है। कुल मिला के ऐसी अपॉर्चुनिटीज आज आपके समक्ष आएंगी जो आपको धन लाभ में आपके लिए सहायक होंगी। कहीं ना कहीं एक नया आपको कोई प्रस्ताव आ सकते हैं, नए कार्य के प्रस्ताव आ सकते हैं, पार्टनरशिप के प्रस्ताव आ सकते हैं। तो आज आप बिल्कुल आप आगे बढ़ें और अपनी लाइफ को चेरिश करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 27 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है इनर गॉडेसेस का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है आप चाहे एक पुरुष हो या हो महिला, आज के दिन आपको मातृत्व के भाव में रहना है। अब आप सोचेंगे कि मैं क्या बोल रही हूँ। हर व्यक्ति के भीतर एक स्त्री और पुरुष ऊर्जा रहती है, each and everybody of us. एक मेल और एक फीमेल एनर्जी होती है हमारे भीतर। तो आज आपको क्या कहा जा रहा है, ईगो रखना, बहुत ज़्यादा जो है एंगर करना, ये सारा की सारा जो होता है वो मेल एनर्जी का काम होता है। लेकिन लव, कंपैशन, केयर, ये सारा के सारा फीमेल एनर्जी का होता है। तो आपको कहा जा रहा है कि आज आप स्त्री हो चाहे पुरुष, लेकिन अपने भीतर की फीमेल एनर्जी को आपको जागृत करना है, जिसमें आपको लव कंपैशन के साथ रहना है। अपने आसपास के लोगों को, अपने परिवार को, अपने कलीग्स को आपको लव और कंपैशन की दृष्टि से देखना है। कहीं ना कहीं सभी लोग अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके ऑरा में आकर बहुत ही कंफर्टेबल और लव्ड महसूस करने वाले हैं और कहीं ना कहीं इससे आपका काम जो है वो बहुत अच्छा होगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज 27 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमें कहा जा रहा है, पीस का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है किसी भी प्रकार की इनसिक्योरिटी को अपने भीतर से निकाल दीजिए। पिछले काफ़ी समय से आपने बहुत सारे चैलेंजेस देखे हैं, लेकिन आज का जो समय है वो आपके लिए बहुत फेवरेबल है, कहीं ना कहीं आपकी फैमिली के लिए भी और आपकी प्रोफेशनल लाइफ, यानी कि पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों लाइफ आपकी बहुत अच्छी रहने वाली है, बहुत स्मूथली चलने वाली है। कुल मिला के जो भी आपको कोई चिंता थी अपने बच्चों को लेकर, अपनी फैमिली को लेकर, अपने काम को लेकर, वो भी अब आपकी धीरे धीरे रिलीज हो जाएगी। प्रॉब्लम जो है वो सॉर्ट आउट हो रही है। आपका दिन शुभ है। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 27 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमें कहा जा रहा है, दो कार्ड आए हैं देखिए, इंडिपेंडेंट एंड इनर गॉडेस। आपको कहा जा रहा है कि मूलांक आठ के जो जातक हैं आज के दिन जो भी कोई डिसीजन लें वो इंडिपेंडेंट लें, यानी खुद से लें, किसी दूसरे पर बहुत ज़्यादा आज आपको आश्रित नहीं रहना है। लेकिन जो भी आप निर्णय लें उन्हें बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक वे में नहीं लेना है, बल्कि लव और कंपैशन के साथ लेना है। तो कुल मिला के आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। आज के दिन आप कोई नया इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आज के दिन आप कोई नई पार्टनरशिप भी कर सकते हैं, आज के दिन आप कोई नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। तो जो भी आप करेंगे उसमें आपका स्वतंत्र होना बहुत ज़रूरी है, किसी का भी इन्फ्लुएंस वहां ना हो। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 27 जुलाई 2023 के लिए। आज की जो तारीख है उसका जोड़ भी है नंबर नौ और मूलांक नौ की हम बात कर रहे हैं। और हमें गाइड किया जा रहा है ब्राइट फ्यूचर, माँ लक्ष्मी का कार्ड है और आपको कहा जा रहा है कि वित्तीय संबंधी किसी भी प्रकार की चिंता ना करें, अपनी इनसिक्योरिटी से अपने आप को मुक्त करें, क्योंकि आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। कहीं ना कहीं आपको धन लाभ होगा, कहीं ना कहीं आपको आसार बनेंगे, नई अपॉर्चुनिटीज़ प्राप्त होंगी जो कि आपको वेल्दी होने में आपकी हेल्प करेंगी। साथ ही साथ अगर आपका कर्जा है तो वो भी आज जो है धीरे धीरे रिमूव होगा। कहीं आपका अटका हुआ धन है या आकस्मिक जो धन है उसका भी आपको आपको लाभ प्राप्त हो सकता है। और साथ ही साथ ऐसा भी माना जा रहा है कि कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ आपको प्राप्त होंगी जो कि कहीं ना कहीं आपको एक्स्ट्रा इनकम दिलाने में भी आपकी सहायता कर सकती है। तो कुल मिला के आज का दिन बहुत अच्छा है।
विशेष बात कही जा रही है कि अपने पार्टनर का आपको सम्मान करना है। अपने पार्टनर का जितना आप सम्मान करेंगे उतना ही ज़्यादा जो माँ लक्ष्मी है वो प्रसन्न होंगी और आपके ऊपर अपनी ब्लेसिंग बनाए रखेंगी। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बहुत महत्वपूर्ण बात बताने जा रही हूँ। जैसे कि हमने बात की थी मूलांक नौ की, क्योंकि बहुत ऑस्पिशियस नंबर है और मूलांक नौ जो होता है कहीं ना कहीं नंबर नाइन जो है वो माँ भगवती की कृपा जो है विशेष रूप से प्राप्त होती है मूलांक नौ के जातकों को। आ, साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि जो नंबर नाइन है, मैं केवल जातकों की बात नहीं कर रही हूँ, मैं मंगल के नंबर नौ की बात कर रही हूँ, जो स्वामी है, ये इतनी हाई एनर्जी होती है और यही हाई एनर्जी जो है वो हमें कैसे जागृत रखनी है और कैसे सकारात्मक भाव में रखनी है कि वो एनर्जी हमारी लाइफ में हमें स्पिरिचुअल ग्रोथ दे, हमें आ, कहीं ना कहीं आर्थिक रूप से फ़ायदा दे, सोशली हमारे करियर वाइज हमें स्ट्रांग बनाए, आगे बढ़ाए। तो उसके लिए क्या करना चाहिए? माँ भगवती जो दुर्गा सप्तशती के की जो पुस्तक है उसके अंदर सात सौ श्लोक हैं मार्कंडेय पुराण से, तो वो जो सब जो है दुर्गा सप्तशती उसमें आपको संपुटन लगाते हुए जो संपुटन का जो मंत्र है वो है सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्वितः मनुष्यो मत प्रसादेन भगवती न संशया। इस मंत्र का आपको संपुटन लगाना है। संपुटन का अर्थ होता है कि श्लोक से एक पहले लगाना, उसके एक बाद में लगाना। इस प्रकार से आप जो है दुर्गा सप्तशती का अगर आप पाठ करते हैं, आप नौ पाठ करें, ग्यारह पाठ करें, इस प्रकार से आप अगर इसका पाठ करते हैं या आप करवाते हैं और उसके बाद आप उसकी पूर्णाहुति करा के अनुष्ठान की और आप जो है बच्चियों को, पंडितों को और ज़रूरतमंदों को अगर आप भोजन कराते हैं तो उसके लिए आप देखेंगे कि जो किसी भी प्रकार का ब्लॉकेज होगा, किसी प्रकार की परेशानी होगी, वो सडनली रिलीज हो जाएगी बहुत पावरफुल तरीके से। तो जो ऊर्जा है ना उसे आप इस तरीके से गति प्रदान कर सकते हैं और आपकी एनर्जी हमेशा राइट डायरेक्शन में हो, उसके लिए माँ भगवती की उपासना किसी ना किसी प्रकार से आप कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी आज के कार्यक्रम की रीडिंग और जानकारी। मैं मिलूंगी आपसे हमारे अगले।